हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं sri lanka vs Australia के बीच में जो सेकंड टेस्ट मुकाबला खेला जाएगा, तो इस मैच को हम कवर करेंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपको प्रोवाइड करते हैं बेस्ट स्टैट्स इस इंडस्ट्री में, सो आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अपना सपोर्ट बनाए रखिए। अगर बात करें इस मैच की तो देखिए सेम वेन्यू पे मुकाबला खेला जाएगा गले में, जहाँ पे आप जानते हैं कि थोड़ा सा स्पिन फेवर विकेट है और स्पिन को काफ़ी मदद देखी गई। पिछले मैच में नेथन लियोन टोटल नौ विकेटों के आसपास लेके गए थे और इवन स्टार्क का तो अच्छे से यूज़ भी नहीं हुआ था। तो आप समझ सकते हैं कि पेसर्स का उतना यूज़ है ही नहीं। तो यहाँ पे देखिए एक जो बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है वो ये भी आ रही है कि GlennMaxwell जो है वो इस मैच में खेल सकते हैं मिशेल स्टार्क की जगह पे। मिशेल मिशेल स्टार्क जो कि एक पेस बॉलर है, उनको रिप्लेस कर सकते हैं GlennMaxwell, क्योंकि ऑप्शंस काफ़ी हैं ऑस्ट्रेलियन टीम के पास पेस के और इतना पेस का यूज़ है भी नहीं, तो एक दो पेस बॉलर भी काफ़ी होंगे इस विकेट पे, ऐसा पैट कमिंस का कहना है। तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, ठीक है। पिच रिपोर्ट वही मान के चलिए कि ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करेगी तो अच्छा स्कोर करेगी, श्रीलंका करेगी तो फिर लो स्कोर होगा। कितना लो जा सकता है स्कोर, अभी मैं आपको पिछले कुछ मैचेस यहाँ पे दिखाऊंगा जिससे आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं टॉप प्लेयर्स की इस वेन्यू पे। इस वेन्यू पे जिन्होंने पहले खेला हुआ है उनके बारे में जानते हैं। डिसिल्वा जो कि कोविड पॉजिटिव निकल चुके हैं, डिसिल्वा इस मैच में नहीं खेलेंगे। इनका काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड था, इक्यासी रन पर मैच का परफॉर्मेंस ये देते थे। आ, अगर हम बात करें देखिए एंजेलो मैथ्यूज़ की, तो ये जो है पिछले मैच में कोविड पॉजिटिव निकल गए थे, जिसके चलते फिर इनको रिप्लेस किया था ओ, ओ, ओशाडो फर्नांडो ने, बट ये अवेलेबल है इस मैच के लिए और मे बी पॉसिबल खेलेंगे ऐसा सुनने में आ रहा है। आ, कि सी ग्रीन की बात करें तो सतहत्तर रन पर मैच का इनका परफॉर्मेंस है, एक ही मैच खेला, अच्छा रन किया था। उस्मान ख्वाजा ने भी इकहत्तर रन लगाए थे फर्स्ट मैच में ही बैटिंग करके। इसके अलावा नेथन जो है इस वेन्यू पे टोटल नौ विकेट लेके गए थे, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया। स्वेप्सन भी पाँच विकेट ले गए थे, इवन देखिए आर मेंडिस भी काफ़ी विकेट लेके गए थे और इम्बुल दयान भी काफ़ी विकेट लेके गए थे पहले के मैचेस के मुकाबले। लास्ट मैच में तो मेंडिस को I think मिली थी कितनी, आ, दो या तीन विकेटें या चार विकेटें शायद मैक्सिमम मिली थी। बट इनका अगर आप चार मैच का एवरेज देखें तो छः विकेट पर मैच का एवरेज निकलता है, तो आप समझ सकते हो स्पिन बॉलर्स को कितनी मदद है। इम्बुल दयान का भी देखिए 5.6 विकेट्स पर मैच का आ, निकलता है। तो यहाँ पे मोस्टली जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है वो जो है स्पिन बॉलर्स रहे हैं। इस चीज़ पे हम थोड़ा सा फोकस करेंगे तो अच्छी टीम बना पाएंगे। स्पिन बॉलर्स को यहाँ पे काफ़ी सपोर्ट है। फैंटेसी टिप्स में आपको बता देता हूँ इस दौरे पे प्लेयर्स ने जो खेला है उसमें फैंटेसी पॉइंट कितने दिए। जैसे कि डेविड वार्नर ने 102 पॉइंट्स दिए, उस्मान ख्वाजा ने 71 फैंटेसी पॉइंट दिए, डी करुणारत्ने ने 63 फैंटेसी पॉइंट दिए हैं। नीचे अगर हम जाएंगे तो क्रिस ग्रीन के 91 फैंटेसी पॉइंट, मेंडिस के 109 हैं, निथन लियोन के 185 हैं, स्वेप्सन के 101 हैं, फर्नांडो के 68 हैं, डिकवेला के जो हैं वो हैं 81 फैंटेसी पॉइंट और कैरी के 95 फैंटेसी पॉइंट है। टोटल मैचेस की बात करें टेस्ट क्रिकेट में यहाँ पे जो खेले गए तो थर्टी एट मैचेस टोटल खेले गए हैं। इक्कीस बैटिंग फर्स्ट ने जीते और ग्यारह बैटिंग सेकंड ने जीते। ज़्यादातर जो है बैटिंग फर्स्ट टीम जीत रही है, but Australia one sided winner है। पहले ही आपको बता दूं टेस्ट क्रिकेट में खास करके ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग इलेवन बहुत मजबूत है।
हाईएस्ट टोटल यहाँ पे जो रिकॉर्ड हुआ वो 638 का हुआ है और लोएस्ट टोटल जो रिकॉर्ड हुआ 73 का हुआ है। लास्ट मैचेस की बात करें इस वेन्यू पे तो 29 जून से 3 जुलाई तक एक मैच खेला गया था जो कि फर्स्ट टेस्ट मुकाबला था जिसको ऑस्ट्रेलिया ने 10 विकेट से जीता था। अब देखिए श्रीलंका ने एक बार बैटिंग करी, दो बार बैटिंग करी और ऑस्ट्रेलिया ने देखिए दो बार बैटिंग करी, बट मोस्टली इनकी एक ही बार अच्छी बैटिंग होती है, उसके बाद फिर इनको ज़रूरत नहीं होती बैटिंग की। ठीक है, 10 रन चाहिए थे तो उसके लिए इन्होंने फिर बैटिंग कर दी थी। बट आप ये मान के चलिए कि ऑस्ट्रेलियन टीम जो है मोस्टली एक ही बार बैटिंग करेगी, बट ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स दो बार बॉलिंग करेंगे। 10-10 विकेट निकालने के चांसेस ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स के पास रहेंगे दो बार, यानी कि टोटल आप देखिए 20 विकेट की अपॉर्चुनिटी है जो कोई भी ले जा सकता है। जैसे 9 विकेट तो पिछले मैच में नेथन लियोन ही ले गए थे, 5 विकेट स्वेप्सन ले गए थे। इस टाइप से जो है स्पिन को ज़्यादा फेवर है तो ज़्यादातर विकेट जो है स्पिनर्स के खाते में जा सकते हैं। और मैक्सवेल को भी खिलाया तो मैक्सवेल भी कुछ ना कुछ विकेट लेके जा सकते हैं। अगर खेलेंगे तो देखिए फिर मैक्सवेल का बैटिंग पोजीशन 7-8 के आसपास देखने को मिलेगा, क्योंकि प्लेइंग 11 में उनकी जगह जो है बहुत नीचे बनेगी। उनको बस एज अ बॉलिंग सपोर्ट खिलाया जाएगा और थोड़े बहुत रन बना दिए तो बना दिए लास्ट में। इसके बाद आप देखिए 2021 में भी कुछ मैचेस खेले गए, वहाँ भी जो अच्छी टीम है उन्होंने परफॉर्मेंस अच्छा किया हुआ है। मोस्टली स्कोरिंग यहाँ पे 250-300 तक पहुँच जाती है। पिछले मैच में देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया स्ट्रॉन्ग टीम है, 321 बनाए। श्रीलंका वीक टीम थी, 200 बनाई, 113 बनाई, ऑल आउट रही। इसके बाद नीचे चलते हैं, बात करते हैं आईसीसी टेस्ट रैंकिंग की। तो ऑस्ट्रेलिया नंबर 1 पे चल रही है, श्रीलंका नंबर 7 पे चल रही है। काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है दोनों टीमों में, तो ऑस्ट्रेलिया ही वन साइडेड इस मैच को जीतनी चाहिए। हेड टू हेड स्टेट्स की बात करें तो आपस में 32 मैच खेले हैं, ऑस्ट्रेलिया 20 जीती है और श्रीलंका 4 जीती है। 8 मैच इनके बीच में ड्रॉ भी हुए हैं। Last 5 head to head matches में श्रीलंका के 3 विनिंग है, ऑस्ट्रेलिया की 2 विनिंग है। ये आप यहाँ पे परफॉर्मेंस देख सकते हैं। लास्ट वाला मुकाबला 2022 में इन्होंने जीता, 2019 में भी ऑस्ट्रेलिया ने जीता था। इसके पहले 2019 में भी ऑस्ट्रेलिया जीती है। इसके बाद यहाँ पे श्रीलंका ने भी 2 मैचेस को जीता है। तो यहाँ पे आखिरी 5 मैच में यहाँ पे थोड़ा सा आप करेक्शन कर लीजिए। <clears throat> 3 मैच जो है ऑस्ट्रेलिया जीती है, 2 मैच श्रीलंका जीती है। ठीक है, इसको थोड़ा सा आप रिवर्स कर लीजिएगा, ये थोड़ा सा गलत यहाँ पे हो गया है। ठीक है, इसके बाद हम नीचे चलते हैं और बात कर लेते हैं रिसेंट फॉर्म की। रिसेंट फॉर्म में टेस्ट क्रिकेट में आखिरी 5 में से 3 मैच ऑस्ट्रेलिया जीत के आ रही है, 2 मैचेस ऑस्ट्रेलिया के ड्रॉ हुए। श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका सिर्फ एक मैच जीत के आ रही है और एक मैच इनका ड्रॉ हुआ है। ठीक है, तो श्रीलंका का जो है टेस्ट क्रिकेट में परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं चल रहा है। फिर ऑस्ट्रेलिया की अगर हम स्कोर्स की बात करें, किस टीम के खिलाफ इन्होंने कितना क्या स्कोर करा है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं रिसेंटली, और श्रीलंका का भी देख सकते हैं किस टीम के खिलाफ कितना कितना स्कोर करा है। इससे आपको ये भी पता चलेगा कि किस टीम के खिलाफ कौन सी सीरीज़ खेल के आए थे, उसमें ये जीते थे हारे थे, वो सब यहाँ पे मेंशनड है। ड्रॉ हुआ क्या हुआ सब कुछ यहाँ पे मेंशनड है। प्लेयर बैटल की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटल देखने को मिलेंगे। जैसे नेथन लियोन जो है दिमुथ करुणारत्ने का 4 बार विकेट ले चुके हैं और स्टार्क जो है करुणारत्ने का 8 बार विकेट ले चुके हैं। स्टार्क से काफ़ी प्रॉब्लम रहती है दिमुथ को, बट लियोन इस विकेट पर ज़्यादा इफेक्टिव हैं। फिर हम बात करें एंजेलो मैथ्यूज़ की तो इनका 6 बार विकेट लियोन ले जा चुके हैं, काफ़ी ज़्यादा राइवलरी है, और स्टार्क इनका 1 बार विकेट ले जा चुके हैं। कुशाल मेंडिस की बात करें तो इनका 2 बार पैट कमिंस विकेट लेके गए हैं, एक बार लियोन लेके गए हैं और 6 बार स्टार्क, एक बार हेजलवुड गए हैं।
नीचे चलेंगे तो दिनेश चंदीमल आते हैं, स्टार्क इनका पांच बार विकेट ले जा चुके हैं, हेजलवुड दो बार ले जा चुके हैं, लियोन को ये काफ़ी अच्छा खेलते हैं, एक ही बार इनको अपना विकेट दिया है। पाथुम निशांका की बात करें तो कमिंस ने इनका एक बार विकेट निकाला है, एक बार स्वेप्सन ने निकाला है, ठीक है। स्टार्क और लियोन अभी तक निशांका का विकेट नहीं ले पाए, ज़्यादा बॉलें भी फेस नहीं करी हैं। ऑस्ट्रेलिया की बैटर्स की बात करें तो देखिए वार्नर का आमतौर पर विकेट जो है एक बार मेंडिस लेके गए हैं, एक बार डिसिल्वा लेके गए हैं। इम्बुल दायन नहीं ले जा पाए हैं, फर्नांडो भी नहीं ले जा पाए हैं। उस्मान ख्वाजा की बात करें तो एक बार वंदर से इनका विकेट लेके गए हैं, सिल्वा की बॉलें काफ़ी फेस करी, रन थोड़े से कम बने। इम्बुल दायन की बॉलों को फेस किया, उस पर रन थोड़े ज़्यादा बने। नीचे कैमरन ग्रीन की बात करें तो इनका विकेट मेंडिस ने निकाला है, इम्बुल दायन को ठीक ठाक खेला हुआ है, फर्नांडो को भी ठीक ठाक खेला हुआ है। ऑस्ट्रेलिया बैटर्स में आप देखें लेबुशैन इनका इनका विकेट मेंडिस लेके गए थे, ट्रेविस हेड का सिल्वा लेके गए थे और एलेक्स कैरी का विकेट जो है वो आर मेंडिस लेके गए थे। तो ये कुछ प्लेयर्स हैं। प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करें जिसमें मैं आपको प्लेइंग इलेवन बताऊंगा दोनों टीमों की, तो डेविड वार्नर जो है ये ओपन करेंगे ऑस्ट्रेलिया की तरफ से ख्वाजा के साथ। अगर रिसेंट परफॉर्मेंस देखें तो वार्नर ने दो मैच में पच्चीस और दस रन बनाए हैं और उस्मान ख्वाजा ने इकहत्तर और शून्य बनाए। ये इनका एक मैच का परफॉर्मेंस है, ये ब्रैकेट में लिखा हुआ है फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग में। जैसे फर्स्ट इनिंग में उस्मान ख्वाजा ने सेवेंटी वन बनाए, सेकंड इनिंग में जीरो बनाए क्योंकि चेज डाउन हो गया था। इसके पहले टेस्ट क्रिकेट खेला तो उस्मान ने नाइन्टी वन बनाए फर्स्ट फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में एक सौ चार बनाए। ऐसी वार्नर ने सात बनाए, इक्यावन बनाए। अपोजिशन टीम के खिलाफ क्या परफॉर्मेंसेज है वो भी यहाँ पे मैंशन है, जैसे कि लास्ट मैच में पच्चीस सौ दस और उस्मान ख्वाजा के इकहत्तर और शून्य, ये लास्ट मैच के अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड है। यानी सिर्फ और सिर्फ श्रीलंका के खिलाफ देखें तो ये सारी टीमों के खिलाफ है और ये अपोजिशन टीम के खिलाफ है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, ये ऑल टीम्स के खिलाफ परफॉर्मेंस है और ये अपोजिशन टीम के खिलाफ परफॉर्मेंस है, तो इसलिए भी आपको काफ़ी कुछ समझ में आएगा। यहाँ पे शतक भी लगा चुके हैं अपोजिशन टीम के खिलाफ उस्मान ख्वाजा एक बार, और कई बार फोर्टी फिफ्टी प्लस लगाया है डेविड वार्नर ने भी। मानस की बात करें तो देखिए मानस भी एक अच्छा बॉलिंग ऑप्शन है टीम के पास, ट्राई करना चाहे टीम तो कर सकती है। लेग स्पिन रिसेंट परफॉर्मेंस देखेंगे तो आखिरी मैच में तेरह रन बनाए उन्होंने, सेकंड मैच में बैटिंग ही नहीं आई। तो दिक्कत कभी कभी ये हो जाती है जो टीम सिर्फ एक बार बैट करती है, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गई कि अगर एक ही बार बैट करेगी सवा तीन सौ, साढ़े तीन सौ या चार सौ तक बना देगी, बट एक ही बार में बनाएगी। तो ऐसे में होता है कि अगर आपका प्लेयर आपने पिक करा और जल्दी आउट हो गया तो मे बी पॉसिबल सेकंड बार बैटिंग ही ना आए, ये भी इशू होता है। तो ये चीज़ को देख लीजिएगा, लास्ट मैच में ये हुआ था तो मानस आपको ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट नहीं दे पाए। Same to same Steven Smith के साथ भी ऐसे हुआ था कि सिर्फ छः रन बनाए, सेकंड बार बैटिंग ही नहीं आई, तो ये हो जाता है। ट्रेविस हेड का देखिए छः रन बनाए, दूसरी बार बैटिंग नहीं आई, बट ट्रेविस हेड पिछले मैच में चार विकेट लेके चले गए थे और बॉलिंग कर लेते हैं, सो थोड़ा सा इन पर ध्यान रखिएगा, बस यही बोलूँगा। ट्रेविस हेड का इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको लेना पड़ेगा आपको, ठीक है। यहाँ पे कैमरून ग्रीन की बात करें, righty batsman, right arm fast medium bowler हैं ये, और अगर हम बात करें परफॉर्मेंस की तो लास्ट मैच में सेवेंटी सेवन रन का नॉक खेला, सेकंड बार बैटिंग नहीं आई, बट ज़रूरत ही नहीं पड़ी, सेवेंटी सेवन रन काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो ऐसा होता है कभी कभी डाउन द ऑर्डर जो बैटर है वो भी अच्छा कर जाता है। जैसे अगर इस मैच में GlennMaxwell को खिला दिया, भले वो आठ पे बैटिंग करे सात पे करे, अगर बैटिंग आ गई तो पचास साठ बंदा लगा देगा और कुछ ओवर बॉलिंग भी करा लेगा, तो इंपॉर्टेंट रहेगा।
कम से कम एक बार बैटिंग आएगी, अच्छी आएगी। एलेक्स कैरी का देख लीजिए, लास्ट मैच में फोर्टी फाइव लगाया, फिर बैटिंग नहीं आई। पैट कमिंस का देख लीजिए, लास्ट मैच में एक विकेट निकाला, सेकंड बार बॉलिंग ही नहीं करी। तो पेसर्स का आप समझ सकते हैं कि पेस बॉलर है तो इसको बॉलिंग की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, क्योंकि विकेट पे पेस का कोई ज़्यादा महत्व है ही नहीं। इसलिए इन्होंने क्या किया है कि स्टार्क की जगह पे मैक्सवेल को लाने की इन्होंने जो है स्ट्रेटजी बनाई है कि मैक्सवेल को लाएंगे तो कुछ ओवर्स डालेंगे तो इफेक्टिव भी रहेंगे, तो इसलिए बस ये चीज़ है, ठीक है। और स्टार्क भी देखिए पिछले मैच में सिर्फ एक विकेट ले जा पाए, सेकंड मैच में तो बॉलिंग दो ओवर के आसपास कराई थी, फिर कराई ही नहीं इन्होंने। मेनली बॉलिंग पिछले मैच में कराई थी नेथन लियोन और मिच, मिचेल स्वेप्सन ने, और दोनों काफ़ी ज़्यादा मदद भी मिल रही थी विकेट से, ये चीज़ को आप नोटिस कर सकते हैं। सो ये चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। बेंच में इनके पास एश्टन आगर हैं, जॉश हेजलवुड है, स्कॉट बोलैंड है, जॉश इंग्लिश है, मिच मार्श, GlennMaxwell हैं। श्रीलंका की प्लेइंग इलेवन की जल्दी से बात करते हैं, बट मैक्सवेल का परफॉर्मेंस देख लीजिए, टेस्ट क्रिकेट में काफ़ी अच्छा रहता है, बैटिंग बॉलिंग दोनों में ही। दिमुथ करुणारत्ने लेफ्टी बैट्समैन है, थर्टी नाइन की एवरेज से बैटिंग करते हैं। रिसेंट परफॉर्मेंस अगर आप इनका देखें तो टेस्ट क्रिकेट के काफ़ी बढ़िया प्लेयर माने जाते हैं। अगर आप टॉप टेन टॉप ट्वेल्व में अगर देखें टेस्ट क्रिकेट में प्लेयर्स को तो इनका नाम आपको ज़रूर मिलेगा, अच्छे प्लेयर हैं टेस्ट क्रिकेट के। रिसेंट परफॉर्मेंस अपोजिशन टीम के खिलाफ भी ठीक है और रिसेंट परफॉर्मेंस ऑल टीम के खिलाफ भी ठीक है, इनको आप ले सकते हैं, किसी भी दिन बड़ा स्कोर लगा सकते हैं। पाथुम निशांका ज़्यादा टेस्ट क्रिकेट उन्होंने खेली नहीं है, बट जितनी खेली उसमें परफॉर्मेंस अच्छे दिए हैं। सो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में फिर भी इनको मैं लेने की आपको अपील नहीं करूँगा। कुशल मेंडिस नंबर तीन पे बैटिंग कर सकते हैं, चौंतीस के एवरेज से खेलेंगे। लास्ट मैच में फ्लॉप रहे दोनों ही इनिंग्स में, तो इनसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मैं टेस्ट क्रिकेट में अभी करूँगा अभी नहीं, क्योंकि फॉर्म भी खराब है, अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी खराब है। कमिंडू मेंडिस जो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, इनको इस मैच में चांस मिल सकता है। अभी तक फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेली हुई है इन्होंने और फिफ्टी एट के एवरेज से बैटिंग करते हैं, उन्नीस विकेट इक्कीस मैच में निकाली हैं। ओवरऑल ग्रैंड लीग के लिए अच्छे पिक होंगे और रिस्क ले सके तो आप स्मॉल लीग में भी, ग्रैंड लीग के अलावा स्मॉल लीग में भी इनको ट्राई कर सकते हैं। कमिंडू मेंडिस बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं। फिर आते हैं एंजेलो मैथ्यूज जो अभी सिर्फ बैटिंग से परफॉर्मेंस दे रहे हैं। लास्ट मैच में आप देख सकते हैं ये इन कोविड पॉजिटिव निकल गए थे तो फिर इनको जो है खेलने को नहीं मिला था। अच्छे प्लेयर हैं और बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, ट्राई करने को आप अपनी टीम में ले सकते हैं। फिर आते हैं दिनेश चंदीमल और निरोशन डिकवेला। पिछले मैच में डिकवेला काफ़ी बढ़िया फॉर्म में लगे, एक इनिंग में फिफ्टी एट रन लगाए थे इन्होंने और विकेट कीपिंग भी यही कर रहे थे, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेंगे, लेना चाहिए आपको। फिर आते हैं दुनित वेलानेज, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक होंगे, इवन ग्रैंड लीग में ये आपके लिए ट्रम्प कार्ड होंगे। जो न्यूज़ निकल के आ रही है उसके उसके हिसाब से दुनित इस मैच में खेल सकते हैं, क्योंकि डिसिल्वा की जगह को भी भरना है, एक स्पिनर भी चाहिए इनको, एक अच्छा बैटर भी चाहिए, तो दुनित एक अच्छे रिप्लेसमेंट हो सकते हैं धनंजय डिसिल्वा के। और काफ़ी एक दो प्लेयर और यहाँ पे इनके कोविड पॉजिटिव निकले हैं, तो थोड़ी सी प्लेइंग इलेवन चेंज आपको दिखेगी। वेलनेज का परफॉर्मेंस तो आप आपने रिसेंट टाइम में देखे होगा, सो वेलनेज इंपॉर्टेंट रहेंगे, आप इनको लेकर चलिएगा। रमेश मेंडिस को भी ले लीजिएगा, पिछले मैच में इन्होंने चार विकेटें भी निकाली, बाईस रन भी बनाए थे, सो काफ़ी फैंटेसी पॉइंट दिए। और स्पिन बॉलर है तो स्पिन बॉलर का तो वैसे भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट ज़्यादा है, तो इनको लेकर अगर आप चलेंगे सो ये आपकी टीम में हेल्प करेंगे फैंटेसी पॉइंट गेन करने में। फॉर्म भी ठीक है, स्पिन बॉलर है, अच्छा कर रहा है और विकेट से मदद है, रन्स भी बनाएगा, ले लीजिएगा। वेलनेज को भी ले लीजिएगा, ये भी बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देगा आपको। फिर तीक्षाना और काशुन रजीता भी खेल सकते हैं इस मैच को, तीक्षाना भी आपके लिए एक अच्छे मिस्ट्री स्पिनर है, ट्राई करना हो तो आप बिल्कुल अपनी टीम में ले सकते हैं।
बेंच में इनके पास ओशाडा फर्नांडो हैं, विश्वा फर्नांडो है, चमिका करुणारत्ने हैं और दिलशान मधुशांका है, ठीक है। सो आप जल्दी से बात करते हैं टीम की, क्या हमारी टीम बनेगी इन स्टैट्स के बेसिस पे। सो गाइज ये मेरी टीम फॉर्म हुई है जिसमें मैंने कैप्टन उस्मान ख्वाजा को किया हुआ है और वाइस कप्तान मैंने नेथन लियोन को किया हुआ है। मेरी टीम में डेविड वार्नर है जो उस्मान ख्वाजा के साथ ओपन करेंगे। नंबर तीन पे आएंगे मानस लाबुशैन। नंबर चार के प्लेयर स्टीवन स्मिथ मेरी टीम से मिसिंग है। ट्रेविस हेड को लेना मुझे लगा कंपलसरी हो जाएगा क्योंकि पिछले मैच में सिर्फ चार पाँच ओवर डाले थे I think और चार विकेट लेके चले गए थे। बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट लग रहे थे। मे बी पॉसिबल टीम इनका फिर से अच्छा खासा यूज़ करे। इवन लाबुशैन को भी कुछ ओवर मिल सकते हैं। फिर मैंने करुणारत्ने को भी ले लिया, डिकवेला को भी लिया। आप डिकवेला की जगह पे दिनेश चंदीमल को भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने रमेश मेंडिस को ले लिया, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगे। स्पिन प्लेयर, स्पिन बॉलर है तो इसको आप छोड़ नहीं सकते, प्लस बैटिंग भी अच्छी कर लेता है। फिर मैंने नेथन लियोन, स्वेप्सन और पैट कमिंस को लिया। अगर आप चाहें तो पैट कमिंस की जगह पे एक आधा स्पिनर और ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। वो जैसे GlennMaxwell खेल गए तो मैं बहुत हद तक चांस है कि मैं कमिंस को छोड़ के मैक्सवेल को भी ले सकता हूँ, क्योंकि मैक्सवेल ज़्यादा बॉलिंग करेंगे इस विकेट पे और रन तो बना ही सकते हैं, तो वो एक अच्छा ऑप्शन हो जाएगा कमिंस की जगह पे। और मैंने डी वेलनेज को लिया है जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको फैंटेसी पॉइंट देंगे। एक और अच्छे प्लेयर हैं श्रीलंका की तरफ से कमिंडू मेंडिस, जो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। अगर आप ट्राई करना चाहें तो उनको भी अपनी टीम में ट्राई आउट कर सकते हैं। कप्तानी मैंने उस्मान ख्वाजा को दी है, वाइस कप्तानी नेथन लियोन को दी है। इसके अलावा आप डेविड वार्नर के साथ भी एज ए कैप्टन वाइस कैप्टन जा सकते हैं। इवन स्वेप्सन भी अच्छे ऑप्शन है, बट अगर आपके पास नेथन लियोन अवेलेबल है तो फिर आपको कोई और ज़रूरत नहीं है स्पिन कैटेगरी में किसी और प्लेयर पे देखने की। तो कप्तान भी आप नेथन लियोन को ईजिली कर सकते हैं इस फॉर्मेट में, खास करके जहां पे स्पिन को भी काफ़ी मदद है और ऑस्ट्रेलिया के सबसे बेस्ट स्पिनर यही है, ठीक है। सो गाइज अब वीडियो करते हैं खत्म। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा ध्यान से। और इसके अलावा टेलीग्राम, टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाइएगा क्योंकि टेलीग्राम पे ही आपको फनल टीम दी जाती है और इसके अलावा टॉस अपडेट, पिच रिपोर्ट सब कुछ आपको टेलीग्राम पे दिया जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।